जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी छात्र संघ के अध्यक्ष रह चुके कन्हैया कुमार बेगूसराय से लोकसभा चुनाव लड़ेंगे। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी से इनका चुनाव लड़ना तय हो चुका है और पार्टी की जिला इकाई ने उम्मीदवारी के लिए राज्य कार्यकारिणी को कन्हैया का नाम रिकमेंड कर दिया है। राष्ट्रीय कार्यकारिणी से मंजूरी मिलने के बाद इसकी घोषणा की जाएगी। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के सूत्रों के अनुसार कन्हैया का बेगूसराय सीट से नाम फाइनल हो चुका है। जिला इकाई को उम्मीद है कि राज्य कार्यकारिणी मार्च के पहले सप्ताह में होने वाली उनकी बैठक में उनके नाम का अनुमोदन कर देगी। बिहार में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का राष्ट्रीय जनता दल, कांग्रेस आदि दलों के साथ महागठबंधन है, लेकिन सीट बंटवारा अभी तय नहीं हुआ है। बेगूसराय सीट यदि भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के खाते में गई तो ठीक, नहीं तो कन्हैया का महागठबंधन से लड़ना मुश्किल हो सकता है। इधर भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के सूत्रों से खबर है कि सीट शेयरिंग का मामला सुलझे या ना सुलझे, कन्हैया हर हाल में बेगूसराय से चुनाव लड़ेंगे। बेगूसराय के अलावा पार्टी तीन अन्य सीटों यानी कि मोतिहारी, खगड़िया और मधुबनी पर दावा कर रही है। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी नेता डी राजा ने इन सीटों पर अपना दावा लालू प्रसाद से मिलकर जता भी दिया है। कन्हैया कुमार प्रधानमंत्री मोदी के सबसे बड़े आलोचक के रूप में जाने जाते हैं।